Dear students, today we will solve exercise 13.2 question number 10. Find the derivative of cos x from first principle. तो यहाँ पे जब हम इसका सोल्यूशन लिखेंगे या प्रूफ लिखेंगे बेटा तो हम क्या करेंगे सबसे पहले लेट एफ ऑफ एक्स हम लेंगे। तो हमारे पास फंक्शन क्या है बेटा, एफ ऑफ एक्स। तो उसके बाद हम क्या लेते हैं, इंक्रीमेंट लेते हैं f of x plus h. तो जब f of x plus h करेंगे तो यहाँ पे भी इंक्रीमेंट करेंगे बेटा, एंगल में एक्स प्लस एच लेंगे। तो इसके बाद हम क्या करेंगे बेटा, हमें अब क्या करना है कि हमें डेरिवेटिव फाइंड करना है, लेकिन बाय यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल। देखो बेटा, d divide by d of x, तो हम एफ ऑफ एक्स का फर्स्ट बेटा डेरिवेटिव करेंगे, लेकिन बाय यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल। उसके लिए हमारे पास फार्मूला है बेटा, limit h tends to zero f of x, f of x plus h minus f of x divided by h. <clears throat> ठीक है बेटा, तो यहाँ पे बेटा limit h tends to zero ये बन जाएगा हमारे पास f dash of x, f of x plus h. देखो बेटा यहाँ पे f of x plus h किसके बराबर है, वह है cos of x plus h के बराबर, minus f of x, f of x किसके बराबर है, कॉस ऑफ एक्स के बराबर है, और डिवाइडेड बाई क्या है बेटा, डिवाइडेड बाई एच। क्लियर। अब यहाँ पे ये बेटा, यहाँ पे अब हमारे पास आ गया बेटा identity cos A minus cos B, cos A minus cos B. देखो बेटा हमारे पास क्या है, जब हमारे पास cos A minus cos B होता है तो हम क्या कहते हैं, cos A minus cos B. जब बीच में माइनस होता है तो ये कॉस में चेंज कन्वर्ट हो जाता है बेटा, ये साइन में चेंज होता है, माइनस और साथ में आता है बेटा माइनस। जब यहाँ पे कॉस के बीच में माइनस आता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, साइन में। तो लिखते हैं twice sine A plus B by two sine A minus B divided by two. तो ये बन जाएगी हमारे पास आइडेंटिटी। अब देखो बेटा यहाँ पे इसको हम अब सॉल्व करेंगे, वह है बेटा limit h tends to zero cos x plus h, तो लिखेंगे बेटा minus twice sine A plus B, A के बदले बेटा एक्स प्लस एच प्लस और बी के बदले बेटा एक्स और डिवाइडेड बाय है टू। फिर sine A minus B, sine A के बदले x plus h minus x divided by two divided by divided by आएगा बेटा एच। <clears throat> तो लिखेंगे limit h tends to zero minus twice sine x plus x आ जाएगा two x plus h divided by two sine, ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा x divided by two whole divided by h, whole divided by h. आप देखो बेटा हम क्या करेंगे यहाँ पे, इधर जो ये टू है बेटा, इसको हम यहाँ पे डिवाइड में लाएंगे, इस माइनस को यहीं पे रखेंगे, यहाँ हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे वन बाई टू से और वहीं इस यहाँ पे डिवाइड भी करेंगे वन बाई टू से, ये भी कर सकते हैं हम। तो हम यहाँ पे लिखेंगे limit h tends to zero minus twice sine two x plus h divided by two. तो इसको हमने यहाँ पे क्यों किया, ताकि हमारे पास एक बेटा फॉर्म हमने किया है sine x divide by x, तो ये आ जाएगा हमारे पास into sine h divided by h और यहाँ पे एच वन हज़ार आ जाएगा एच और डिवाइडेड बाय आएगा टू बेटा। और ये जो वन बाई टू है इसको मैं यहाँ पे ले आऊँगा तो ये यहाँ पे डिवाइड बन जाएगा, ये वाला टू, ये टू और ये टू हो जाएगा यहाँ पे कैंसिल। तो अब हम क्या करेंगे, limit h tends to zero, देखो बेटा sine of two x plus h divided by two into, जब मल्टीप्लाई में है तो आपको पता है कि लिमिट ऑफ प्रोडक्ट इस प्रोडक्ट ऑफ लिमिट्स के बराबर, तो यहाँ पे भी लगा सकते हैं बेटा limit h tends to zero sine h divided by two, यहाँ पे एच डिवाइडेड बाई टू, तो यह आ जाएगा बेटा। जब हम यहाँ पे लिमिट अप्लाई करेंगे तो आ जाएगा sine of two x plus zero divided by two और यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है बेटा इन टू, ये किसके बराबर आएगा बेटा, लिमिट ये आ जाएगा वन के बराबर, क्योंकि हमें पता है limit h tends to zero sine h divide by h ये किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। तो अब यहाँ पे देखो बेटा ये माइनस है sine two x divided by two into one ऐसे आएगा, टू और टू हो जाएगा बेटा कैंसिल एंगल में, तो ये आ जाएगा बेटा माइनस साइन ऑफ एक्स। तो एफ डैश ऑफ एक्स हमारे पास क्या आ गया, माइनस साइन ऑफ एक्स। तो ये है बेटा प्रूफ, प्रूफ किसका बेटा, कॉस ऑफ एक्स। जब हम आप डिफरेंशिएट करोगे कॉस एक्स को तो वो आता है बेटा माइनस साइन ऑफ एक्स, लेकिन इसको हमने किससे किया है, by method of by first principle method से। तो एफ डैश ऑफ एक्स किसके बराबर आ गया, माइनस साइन ऑफ एक्स के बराबर।